राधे राधे वेल्कम दू माई चैनल देखे फ्रेंड्स आज मैं आपको चार और पांच नमबर लड़ू को पाल जी के लिए ये प्यारी सी हार्ट शेफ ड्रेस बनाना बताऊंगी देखिए यहाँ पर मैंने हार्ट शेफ में इसको बनाया है और इसको बनाना बहुत ही देखे फ्रेंड्स चोली बनाते हुए हम यहाँ पर स्लिप स्टिच के साथ साइड तक आ गए है अब देखिए यहां से हम अपना वरक स्टार्ट करेंगे वान तू त्री त्री चैन रेने के बाद सेम प्लेस पर फिर से हम डबल प्रोशिया बनाएंगे एक हमारे एक हम्मारा यह उतीन की प्रोशिया हो गए तो हमारे सेम प्लेस पर दो भार डबल प्रोशिया हो गए अब नेक्सक्ट में जाएंगे नेक्स्ट में हम एक रप्रोशिया बनाएंगे उससे next में दो बार एक बार बनाया और same place पर फिर से हम double crochet बनाएंगे देखे इस तरह से हम एक में एक बार और एक में दो बार double crochet बनाते हुए अपने first row को complete कर लेते हैं देखे फिरेंट बनाते हुए मैं अपने वरक के एंड में आ गई हो और यहां से हम third chain में जा कर इसको slip knot के साथ जोट करेंगे और एक chain लेकर इस धागे को मैं यहां से cut कर दूँगे अब देखे यहां से हम यह क्रीम कलर का धागा एड़ करेंगे एक दो इन तरह को आए लेने के बाद लेने के बाद सेम प्लेस पर फिर से हम डबल प्रोसी अबनाएंगे इस तरह से और इन सबीक लेने साथ निकालते हैं इस तरह से फिर एक तरह से चैन देने के बाद देखिए यहां से हम 2 double crochet skip करेंगे और यहां देखे चैन में और नहीं पर नहीं करना हमें इस तरह से इसके सेंटर में वरक करेंगे इस तरह सी double crochet नहीं करेंगे कम्प्लीट हम जब हमारे ग्रोशिया उपके उपर 3 लूप हो जाएंगे तो हम इसको स सेटीट के बाद कंप्लेट करेंगे इस तरह से दोबारे से बनाया 2 लूप निकाले तो हमारे करोशिया हुपके उपर 3 लूप हो गए 3 होगए तीनों को 1 साथ निपाल दिया इस तरह से फिर से एक चैन लेंगे एक चैन लेने के बाद दो डबल क्रोशिया हम स्किप करेंगे और देखे इस तरह से हम होल में वरक करेंगे फिर से डबल क्रोशिया बनाया इसको कंप्लीट नहीं किया फिर से यहीं पर एक बार और बनाएंगे कि या बनाने के बाद कंपलीट कर इसको जब थ्री लूप हो जाएं तो इनको कंपलीट करेंगे फिर से EELL प्लेस पर फिर से हम इसी तरह से वरक करेंगे रबल क्रोशी अपनाया एक बार बनाया इसको कंपलीट हम next मैं करेंगे करेंगे पिर से एक चैन लेंगे फिर से हमने डबल पुरोसिया बनाया इस तरह से देखें आप कहीं गहीं इस फूल में दो बार क्योंकि सबाएं करेंगे फोर करेंगे ऑब हम फिंक्रीज कर रहे एब थेってधन तो कुंछाब भी केविगे इस तरह से हम कहीं पर इस तरह से हम दबल क्रोशिया इंक्रीज करेंगे सेंट प्राइस पर तोबर करेंगे और बीत में चैन भी लेंगे इस तरह से लेंगे फिर से- दो लूप निकाले हैं संखते रूप 3 को एक साथ निक्तर बना दिया एक dew ऐओं यहांज से इस तरह से देखी, तीन लूप बनाने के बाद तीनों को एक साथ निकाल दिया, फिर से एक चैनली, एक दो दो चैन्स किप की और फिर से हम सेम प्लेस पर अब दो बार बनाएंगे इसी तरह से, देखे, इसको कम्प्लेट नहीं करना था, दो लूप रहो गए, फिर से डबल खोड़ू पिर नापनां तो फिस पर प्लेस्पर फिर से हम दबल प्रोश या इसी तरह से दो बार कि इस तरह से देखे घेरे में कोई खिचाव नहीं आईगा और इस रोख मैं बना खरने हैं कि जो हम यह बना रहे हैं तो यह हमारे इवन में आने चाहिए ओड में नहीं जैसे हमारे पास या तो हमारे पास 10 आएंगे जैसे एक पर इसको एक बिरेंगे दो इस तरह से हम इनको इवन में बनाकर कंप्लीट कर लेते हैं टेके ट्रेंट्स बनाते हुए मैं अपने बरकेंड में आ गई हूँ और देखिए हमारे पास टोटल यह तो हमारे पास यह बाइस बने हैं तो हमारे इवन में आएंगे हमें इवन में ही बनाने थे क्योंकि जो हम आगे डिजाइन बनाएंगे वह हमारा इवन में होना चाहिए तब हमारे यह बिल्कुल सेट आएगा देखिए अब धर्ड चैन में जाकर इसको स्लिप स्टीच कर देंगे और एक बार स्लिप स्टीच हम यहां पर करेंगे जहां पर हमने यह एक चैन बनाई ह अब यहां पर वान तू ट्री ट्री चैन लेने के बाद यहीं पर मैं डबल क्रोश यह बनाऊंगी एक बार बनाया लो तो हमारे यहां पर टोटल टीन डबल क्रोश यह बन गए फिर एक चैन लेंगे और नेक्स्ट में जाएंगे फिर से हम तीन डबल क्रोश यह बनाएंगे दो और एक बार फिर से बनाएंगे तीन फिर एक चैन लेंगे और जो हमने यहां पर बनाया था इसी तरह से यहां पर भी हम तीन डबल क्रोश यह बनाएंगे फिर एक चैन नेक्स्ट में गए फिर से तीन डबल क्रोश यह इसी तरह से हम इस रोग को बनाकर कंप्लीट कर लेते हैं देगी फ्रेंड्स बनाते हुए मैं अपने वर्क के एंड में आ गई हूँ और लाश्ट में मैंने यहां पर एक चैन ले ली है अब धर्ट चैन के अं को जोएंट करेंगे और एक चैन लेकर मैं इस धागी को यहां से पट कर देती हूं देखे अब यहां से हम डार्ट पिंग पलर एड़ करेंगे देखे टोटल हमारे पास यहां पर बाइस बार बने हैं 22 के उपर हमने यहां पर 22 बने हैं अब देखिए किसी भी एक चैन से हम यहां पर स्टार्ट करेंगे अपने वर्क और जो यह दागी हैं हम साथ में लेकर चलेंगे अब यहां पर वान वू थ्री प्री चैन रेने के बाद यहीं पर फिर से हम डबल क्रोसिया बनाएंगे हुआ है मैं दो डबल क्रोसिय एक हमारह यह तिमपी सब्समु को हूइंर एक कर ना है यह विए कि सबनाएंगे फिरसे एक चैनलेंगे और next 10 च्पेश में जाएंगे फिरसे हम 4 भा डबल क्नुषिया बनाएगे 4 फिर एक चैनले नेक्स्ट चैनल स्पेश के अंदर गई है, और फिरसे सिंगल क्नाओ दिया डिजाइन बंता चला जाएगा बीच में हमें एक बार सिंगल क्रोशिया एक चैन इस तरह से बनाते हुए इस रो को कमप्लीट कर लेते हैं कि फ्रेंड्स बनाते हुए मैं अपने वरक के एंड में आ गई हूँ और लास्ट में हमने एक चैन बना ली है अब देखिए यहां से हम फर्ड चैन में जाकर इसको जोइंट करेंगे और यहीं पर हम फिर से एक दो तीन तीन चैन लेने के बाद फर्ष्ट वाले के उपर ही हम एक बार फिर से डबल क्रोस्य अबनाएंगे तो हमारे फर्ष्ट के उपर यह दो डबल क्रोस्या पाउंट होंगे कर नक्सट जो सेकेंड है उसके उपर हम एक बार डबल क्रोस्या बनाएंगे तो नीचे हमारे चाह डबल क्रोस्या थे तो अब हमारे पास छे डबल क्रोशिया होगे साइड के दो साइड का जो हमारा डबल क्रोशिया है उसके उपर हमने दो दो बार बनाया है इधर वाली साइड भी और इधर वाली साइड बीच के दो के उपर हमने एक एक बार बनाया है अब बीच में हम यहां पर एक चैनल लेंगे और नेक्स्ट में जाएंगे फिर से हम फर्ष्ट के उपर दो बार डबल क्रोशिय बनाएंगे एक बार बनायां सेम प्लेस पर फिर से एक बार और बनाएंगे नेक्स्ट के उपर एक बार बनाएंगे उससे नेक्स्ट के उपर भी एक बार और लाश्ट के उतर फिर से हम दो बार डबल प्रोज ही अबनाएंगे सेम प्लेस पर देखे इस तरह से बनता चला जाएगा अब हमारे पास टोटल छे डबल प्रोज की होगे बीज में हम इस तरह से एक चैन लेंगे और नेक्स्ट डबल क्रोज के उकर जाएगे फर्ष्ट वाले वेकर और इसी तरह से हम इस रोग को कम्प्लीट कर लेते हैं कि फ्रेंट्स बनाते हुए हम अपने बरके एंड में आ गए हैं और यहां से हम थर्ड चैन के अंदर जा करें इसको जोइट करेंगे देखे चोटी ड्रेस बनानी हो तो हम यहीं से एक लाश्ट राउंड लगाएंगे मैं इसको एक राउंड और बड़ा करेंडी अब यहां पर देखे फर्ष्ट वाले के उपर फिर से हम तीन चैन बनाने के बाद एक बार फिर से हम डबल प्रोसिया बनाएंगे रष्ट के उपर हमारे दो डबल प्रोसिया हो गए छे डबल प्रोसिया थे टोटल हमारे तो छे के उपर हम आठ डबल प्रोसिया बनाएंगे साइड के जो पहला डबल क्रोशिया है उसके उपर हम दो बार बनाएंगे और इसी तरह से लाश्ट के उपर भी दो बार बनाएंगे चार पाँच छे साथ और जो लाश्ट का डबल क्रोशिया है इसके उपर फिर से हम दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे तो टोटल हमारे पास यहां पर आठ डबल क्रोशिया काउंट होंगे अब देखे फिर से नेक्स्ट के उपर जाएंगे फर्स्ट वाले के उपर कि दो बार डब्ल कुरूस यह बनाएंगे तीन चार पाज चेट और लाश्ट के उपर दो बार चेट साथ और एक बार फिर से यह बनाएंगे देखे इस तरह से बनता चला जाएगा और इसी तरह से फिर से हम पहले और लाश्ट के उपर दो दो बार और वीज में हम एक एक बार डूल कुरूस यह बनाते हमें इस फोटो कंपलीट कर लेते हैं मैं अपने बरके एंड में आ गई हूँ और यहां से अब हम तर्ड चैन में जाकर इसको जोइंट करेंगे अब देखें यहां से हम हम एक दो दो डवल क्रोश चोड़के इसके बाद यहां पर हम स्लिप स्टिच किया एक तो तेन तेन चैन लेने के बाद यहीं पर फिर से हम डवल क्रोश यह बनाएंगे यहां पर हमने 5 बार डवल क्रोश ना लिए के बाद देखेँ यहां से हमने दो डवल क्रोश चोटे थे तो टोटल हमारे पास यह यहां पर आठ डवल क्रोशए है तो दो एक दो छोड़ आनडा मैं याहां पर इसको शिएल नहीं hundred करेंगे और से लूक लेंगे और इधर से हम दो डब चुझीए चुझीए हुथ फिर से अहे पर पांच बार ुछ दाइंगे कि इस तरह से यह तरह पर यह जो इसेंटर है नेक्स में जाने लिए कि यह पर हम इसको सिंगल कर जोटेंगे और यहां पर कके जाएंगे और यहां पर 5 वार डबल क Обनाएंगे कुछakah पांच पांच डबल क्रोशिया बनाने के बाद यहां से हम एक दो तीन चार चार डबल क्रोशिय के यहां पर सेंटर के अंदर आएंगे यहां पर सिंगल क्रोशिय के साथ इसको जोइट करेंगे और फिर से इधर से हम दो डबल क्रोशिया छोटेंगे और इसके अंदर यह फिर से हम फांच बार डबल कुरोशिया बनाएंगे इस साइड में हमें दो डबल कुरोशिया चोड रहे हैं और उसके उसके आधर हमें एक वार सिंगल कुरोशिया के साथ इसको जोइट करना है तरह से बन गया है अब नेक्स्ट बे जाने के लिए जो पेस है वहां पर हम इसको सिंगल प्रोशी के साथ जोएट करेंगे, तेखे इस तरह से हार्ट सेफ में बनता चला जाएगा, तील की सेफ में ये हमारे बनता जा रहा है डिजाइन और इसी तरह से मैं सारा बना कर रेड हो गई है और यह देखने में कुछ इस तरह से लग रही है आई होप आपको मेरे बताने का तरीक अपसंद आया होगा थैंक्यू पुर्वाची